बॉड बॉर्निंग ओल उफ यू वेलकम यू ओल एश्टेट इन देवर एसेंट ओनलाइन क्लास आज के अमारी क्लास से क्लास थर्ड के लिए और आज का मारा सब्जेक्ट है इंदी तो बच्चों हमने पिछली क्लास में हमने इंदी व्यागरन की बुक में से पड़ा था औ और उसके लगबग पांच पार्ट हमने पूरे कर लिये हैं और सब बच्चों ने क्योशन आंसर भी कर लिये हैं और लगबग काफी बच्चों ने नोट बुक भी चेक कर वाली हैं तो आज हम इंदी फर्स्ट की बुक में से नंदे नीव इंदी पार्ट पुस्तक में से प कविता हम पढ़ेंगे, सारा जग उसके गुण गाता, शिक्संड संकेत, इस कविता में इसकर के बारे में बताया गया है, जिन्नोंने पूरे संसार की रचना की है, और प्रकृति द्वारा में बहुत कुछ दिया है, पुजा करता है, तो बच्चों मैं ये कविता पढ़ूंगी आपको भी मेरे साथ साथ पढ़ना है ठीके जिसने ये तारे चमकाए जिसने सूरज चांद बनाए जो दिन करता रात बनाता सारा जग उसके गुण गाता मतलब जिसने यह तारे चमकाई हैं तारे सी तारे चमकाई हैं जिसने सूरज चन्रमा भगवान बनाये हैं जो दिन भी करता हैं जो राद भी बनाता हैं और सारे जग उसके गुण गाता है तो वह कौन है वह है भगवान क्योंकि भगवान नहीं तारे भी बनाया है, चूरज भी बनाया है, चंद्रमा भी बनाया है तो इसलिए हम सब हैं जो इस्वर की पुजा करते हैं सर्दी जाती, गर्मी आती, वर्सा आती, जल बर्साती, जो पत जड़ फिर वसंत लाता, सारे जग उसके गुणगाता तो देखो ये भगवान की रचना है, ये भगवान के बनाये गए नियम है, रितु अपि अपने समय पर आती हैं, पहले सर्दी आती हैं, फिर उसके बाद में सर्दी जाती हैं, तो गर्मी आती हैं, फिर गर्मी जाती हैं, तो वर्सा रितु आती हैं और वहाँ पे जल बर् जब वर्सा होती हैं तो सारे खेथ हरे बरी हो जाते हैं ओर परवत बी देखो आप कितने बड़े बड़े उंचे-उंचे परवत बनाए है जील नदी का जो जल दाता सारा जग उसके गुण काता है नदिया भी बनाई है, नदियों के अंदर जो जल भरता है, उसको जल दाता बोलते हैं, तो वो भी सब कौन है, किसने बनाई है, उसकी रचना इस्वर ने की है, इसलिए सारा संसार है, जो जग यानि संसार, सारा संसार है, जो उनके गुण काता है, जिसने कीट पतंग बनाए नाना पसू पकसी उप जाए जिसने कीट पत यानि छोटे छोटे कीट होते न उसने वो किसने बनाए हैं बगवान ने और नाना पसू पकसी नाना यानि अनेक प्रकार के पसू पकसी भी बनाए है है ना फिर जो अनाज फल फूल उगाता सारा जग उसके गुणगाता जो बगवान है वो अनाज फल फूल सब उगाता है इसलिए सारा जग उसके गुणगाता है तो आज अपन पाट यहीं तक पढ़ेंगे फिर थोड़ा सा जो रह गया है वो अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे सब दार्त आपको अपनी कौपी में करने है ठीक है फिर मोखिक यह सिर्फ आपको पड़ो और बोलो आप पड़ोगे बोलोगे अब्यास करोगे तब आपको इंदी की किताब पड़नी आएगी जैसे गुणगान इस्वर चमकाएं सरदी बरसाती वसंत परवत खूब जील पसू पक्षी ऐसे मोखिक ऐसे औरल आप घर प बढ़नी आएगी तो इसको आपको कौपी में नहीं करना है नीचे दिये गए प्रशनों के मोखिक उतर दीजी तो इसको भी आपको मोखिक उतर ही देने है इसको भी कौपी में नहीं करना कवीता में किसके गुणों का वर्णन किया गया है कवीता में इस्वर के या भगव में नहीं करना अब लिखी इसको आपको कॉपी में करना है ठीक है सही उत्तर पर सही का निसान लगाओ पतजड का मोसम किस रितु के बाद आता है पतजड का मोसम वर्षा रितु के बाद आता है जील तथनदी में जल देने वाला कौन है जील तथनदी में जल देने वाला कौ कविता में इन मेंसे किसका उलेक नहीं हुआ है को से लेक नहीं हुआ है। ठीक है तो ये डितुमें आई हैं कविता में किसको माता पिता कहा गया है कविता में इस्वर को माता पिता कहा गया है क्योंकि इस्वर नहीं हमें जीवनदान दिया है कविता का भावार्थ अपने सब्दों में लिखे कविता का भावार्थ क्या है कविता का यही भावार्थ है कि इस कविता में इस्वर के बारे में बताया गया है जिनोंने पूरे संसार की रचना की है और प्रकरती में प्रकरती द्वारा में बहुत कुछ दिया है इसलिए सा पूरज तो ऐसे बोलोगे बाद में लिखोगे चांद वसंत पत जड़ परवत अनाज तो ये सब है जो एक सब्द है इनका पहले उच्चारन करना है इसको बोलोगे बोल बोल के लिखोगे बोल बोल के लिखोगे तो ही आपको इंदी की बुक पढ़नी आएगी नहीं तो आज का आपका फूमेuy सा है k्योंसा है क्योंसा फूंसा है क्योंसे नंबर फिंप लिख्षा हुआ ना 1 चार ओर वार फॉ c k मैं करने हैं अगर आपके पास लिख्द अच्छी कि इसे शनार काम करोंगे पार एक ललग वहां खूंक करोंगे फिर ते तीस्रा और अगर आपके पास फर्स्ट कॉपी नहीं डाली हुई है अभी अवेलेबल नहीं है तो आप इंदी व्याकरण की जो कॉपी पहले से है आपके पास उसमें आप चेप्टर वन लगाओगे और ऐसे भी लिखोगे इंदी फर्स्ट उसके बाद में ये काम करोगे ठीक है अच्छ रहीं है पास लамен है दो कॉपी और जो बाद में है करो आपके अम वे जो。